नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। यमुना नदी का जलस्तर बढ़ने के बाद खादर के रहने वाले लोग नोएडा लिंक हाईवे पर अपना ठिकाना बनाने को मजबूर हो गए हैं। वहीं उनका सामान बिखरा दिखाई दे रहा है। लोग खुले आसमान के नीचे रहने को मजबूर हैं। लोगों का कहना है कि उन्हें सरकार से कोई मदद नहीं मिल रही है। Mayur Vihar phase one metro के सामने से जाने वाले हाईवे के किनारे लोगों का जमावड़ा देखने को मिल रहा है। कहीं खाना बन रहा है तो कहीं खुले आसमान के नीचे छोटे-छोटे बच्चे सोते दिखाई दे रहे हैं। वहीं इसको लेकर लोगों में सरकार के प्रति बेहद गुस्सा भी देखने को मिला। वहीं लोगों का कहना है कि हम देर रात दो बजे अपने घरों से अपना अपना सामान लेकर निकले और पूरी रात ठिकाना बदलने का प्रयास किया। उन्होंने कहा कि हमें हर साल इसकी सूचना दी जाती है, लेकिन इस बार हमें इसकी कोई भी सूचना नहीं मिली, जिस कारण हमें बेहद परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। सामने आई तस्वीरों में बड़े बुजुर्ग और बच्चे हाईवे के किनारे खाट पर बैठे और सोते दिखाई दिए। लोग खाना बनाते भी दिखाई दिए। वहीं यमुना नदी के बड़े जल स्तर से लोग काफी परेशान हैं, जिसके चलते यमुना खादर का इलाका बाढ़ में डूबा दिखाई दिया। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए InKhabar के साथ।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।